मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ अपनी मंडली की सदस्या शिखा द्विवेदी की लिखी कहानी कृष्ण सुदामा द्वारिका के समुद्र तट पर उस वक्त कोई नहीं था था तो सिर्फ लहरों का शोर और चारों और फैला गुप अंधेरा पर तभी मुझे उस अंधेरे को चीरती हुई एक रोशनी आती दिखी कोई शक्स हाथ में मशाल लिये इस ओर ही चला आ रहा था ठका हारा पसीने से भीगा वो शक्स वहीं रेत पे बैठ गया और वो मशाल पास पड़े पत्थरों के बीच दिका दी मैं दूर खड़ा उसको पहचानने की कोशिश करता रहा माथे पे तिलक पूरे मुड़े सर के बीचो बीच एक चोटी बदन पे जगए जगए से फटी धोती और दाहिने कंधे पर टंगा एक थैला उसके पैरों में चपल भी नहीं थी रेट पे बैठा वो शक्स अपने पैरों से काटे निकालते हुए खुद सही बातें कर रहा था कुछ-कुछ मुझको भी सुनाई दे रहे थे उसके शब्द सुदामा तुम मात हो गयो यहां पर क्या इस दशा में कोई तुमको कानहा से मिलने देगा हो क्या कानह तुमको पैचानेंगे यह सुदामा थे जो यहां अपने दोस्त क्रिशन से मिलने आए थे वो क्रिशन जिनके साथ उनकी दोस्ती तब की थी जब क्रिशन राजा नहीं बलकि गोकुल में एक आम गौाले थे अवंतिका याने उजैन में दोनों एक साथ संदीपन रिशी के आश्रम में पढ़ाई करते थे सुदामा सिर्फ पढ़ाई में क्रिशन के साथ ही नहीं थे बलकि आश्रम के सारे काम, खेल कूद और शरारतों में भी उन्होंने क्रिशन का पूरा साथ दिया था उनकी इस पक्की दोस्ती के किस्से सिर्फ आश्रम नहीं पूरी अवंतिका में सुनाई देते थे दोनों हमेशा हर जगए एक साथ ही मिलते थे फिर पढ़ाई पूरी होने के बाद आश्रम छूट गया और दोनों का साथ भी क्रिशन गोकल से मत्हुरा और फिर द्वारिका आ गये अब वो संदीपन रिशी के आश्रम के साधारन चात्र नहीं थे द्वारिका धीश थे द्वारिका के राजा क्रिशन इन बीते सालों में क्रिशन को भले ही सुदामा की कोई खबर नहीं थी लेकिन सुदामा को कृष्ण से जुड़ी हर खबर मिल जाती थी उनके कारणामे होते ही ऐसे थे कि सारी दुनिया खुद बहुत जान जाती थी कंस को मारने से लेकर दौरिका के राजा बनने तक की सारी खबर सुदामा को मिली थी खुद दिन भर भिक्षा मांग कर जिन्दगी गुजारने वाले सुदामा अपने दोस्त की तरक्की के बारे में सुनके बहुत खुश होते थे वो दिन भर नंगे पैर चिल चिलाती धूप और गर्मी में अपने परिवार के लिए दो वक्त के खाने के जुगार में लगे रहते पर इतनी तकलीफ के बावजूद भी जब अपने दोस्त क्रिश्न के बारे में बात करते तो उनके होटों पे अपने आप मुसकान आ जाती थी बच्पन से लेकर आज तक सुदामा क्रिश्न को एक पल के लिए भी नहीं भुला पाय थे उनकी सारी शैतानिया हर रोज याद आती थी उनको आश्रम के आसपास के घरों से माखन चुराना पेड़ों पे लटतते आम पे गुलेल से निशाना लगाना नीम के पेड़ पे बैठ कर घंटों बासूरी बजाते रहना और पत्थर मार कर वहां से गुजरती पनिहारेनों की मटकी तोड़ना बस ऐसे ही थे सुदामा के क्रिशन वो अक्सर अपने दोस्त से मिलने के बारे में सोचते थे पर पैसों की तंगी हर बार उनके कदम रोक लेती थी अब क्रिशन इतने बड़े राज़ के राजा थे राजसी ठाटबाट था उनका ऐसे में एक गरीब ब्राम्हन दोस्त का दीन ही इन हालत में खाली हाथ उनके पास जाना क्या ठीक रहेगा बस अपने मन के इस सवाल में उलजह सुदामा हर बार क्रिशन से मिलने की खाहिश छोड़ देते पर इस बार उलजहन में मैं था आखिर जो सुदामा इतने सालों से बस एक जरा से संकोच के चलते क्रिशन से नहीं मिलने आये थे वो आज कैसे आ गए खेर कुछ वैसी ही उलजहन में उस वक्त सुदामा भी थे जब उनकी पत्नी सुशीला ने उन से क्रिशन के पास जाके मदद मांगने के लिए कहा था उस पूरे दिन सुदामा के घर में चूलह नहीं जला था उस रोज वो जिस घर में बिक्षा के लिए गए उनको वहां से कुछ नहीं मिला और उनका नियम था कि वो एक दिन में बिक्षा के लिए बस एक घर जाते थे वहां से जो मिल जाता था उसी में अपना गुजारा कर लेते थे पर उस रोज उनकी जोली में एक अन का दाना तक नहीं आया बच्चे भूग से परिशान थे और उनको देखकर सुदामा की पत्नी बेचेन हार मानकर सुदामा के सामने पहली बार उंची आवाज में कुछ कहा था उन्होंने अरे आप अपने मित्र कृष्ण से सहायता क्यों नहीं लेते जिसका मित्र राजा हो क्या उसकी ऐसी दशा होगी हालात से हार मान ली थी सुशीला ने उनकी आखों से आंसू बहने लगे लेकिन सुदामा चुप चाप बस सामने रखी भगवान विश्ण की मूर्ती को देखते रहे उनका मानना था कि भग इसे ज़ादा कभी किसी को कुछ नहीं मिलता फिर मांगने का क्या फाइदा सुदामा अपने दोस्त कृष्ण से मिलना तो चाहते थे लेकिन इस तरह कुछ मांगने के लिए नहीं वो अपनी दोस्ती के बीच किसी तरह का स्वार्थ नहीं लाना चाहते थे पर हालात बड़ी से बड़ी सोच को बदलने की ताकत रखता है मजबूत से मजबूत इंसान को तोड सकता है उस दिन मैंने भी सुदामा को तूटते देखा था अपनी बीवी की तकलीफ और बच्चों की भूक के आगे तूट गए थे वो और फिर द्वारिका जाकर अपने दोस्त से मदद लेने का वैसला कर लिया सुदामा ने अपनी पत्नी सुशीला की बात तो मान ली थी लेकिन वो मन से द्वारिका जाने के लिए तैयार नहीं थे समझ नहीं पा रहे थे कि ऐसे भटे और गंदे कपड़ों में बिना कोई उपहार लिए अपने दोस्त के पास कैसे जाएंगे अपने मन की दुविधा अपनी पत्नी को बताते हुए बोले सुशीला काना को माखन बहुत प्रिय है सोचा था जब भी उससे मिलने जाओंगा तो मटकी भर के माखन ले जाओंगा परन्तो कहते कहते सुदामा चुप हो गए सुशीला ने उनके कंदे पे हाथ रखके उनको समझाते हुए कहा वो आपके मित्र हैं और मित्रों के बीच आपचारिकताय नहीं होती और वैसे भी एक सचा मित्र ही अपने मित्र के बुरे समय में काम आता है सुदामा अपनी पत्नी की सारी बातों से सहमत थे लेकिन फिर भी इस तरह याचक बनकर खाली हाथ अपने दोस्त के पास जाना उनको ठीक नहीं लग रहा था सुशीला शायद अपने पती के मन को समझ रही थी वो उटके घर से बाहर चली गई और फिर कुछ देर बाद लोटी तो उनके हाथ में लाल रंग के सूती कपड़े की एक छोटी सी पोटली थी ये क्या है सुदामा ने चौकते वे पूछा सुशीला ने पोटली खोल कर दिखा दी उसमें कुछ तूटे हुए कच्चे चावल थे जो वो अपने पडोस के घर से मांग के लाई थी चावलों का कुछ हिस्सा उन्होंने बच्चों के खाने के लिए रख लिया और बाकी की पोटली बांद कर सुदामा की और बढ़ा दी कहने लगी इसी को उपहर सुरूप अपने मित्र को दे दीजिएगा सुदामा ने पोटली लेकर वहीं रखे अपने थैले में डाल दी लेकिन मन ही मन अपनी पत्नी के बहुले पन पे मुस्कुरा रहे थे वो सोचने लगे कहां कानहां इतने बड़े राज्य का स्वामी और कहां ये चावल के तिन के ऐसे उपहर तो उसके द्वारपाल भी नहीं स्विकार करते होंगे मन की आशंकाओं को मन में ही रखते हुए सुदामा ने अपनी पत्नी और बच्चों से विदाली सुरज की पहली किरन के साथ ही वो अपने घर से द्वारिका की ओर निकल पड़े पूरे बाईस दिन बाद सुदामा अपने मित्र की नगरी पहुँचे थे समुद्र के किनारे बसी द्वारिका के बारे में अभी तक बस उन्होंने सुना ही था आज पहली बार इस नगरी का वैभव अपनी आखों से देख रहे थे वो पूरा नगर किसी राजमहल के हिस्से जैसा ही लग रहा था बड़ी बड़ी एमारतें, सुन्दर कपड़ों में आते जाते लोग, बड़े बड़े बाजार व्यापारियों कातो जैसे पूरा गड़ था वहाँ दूर से ही अपने कानहा का राजमहल उनको नजर आ रहा था पर नजाने क्यों उनके कदम उस और बड़ ही नहीं पाए चुपचाप किसी और ही दिशा में बढ़ गए सुदामा अपने दोस्त से मिलने आये सुदामा राजमहल की जगए समुद्र के उस किनारे पे पहुँच गए वो रात जितनी काली थी उतना ही गहरा अंधेरा उनके मन में भी पहला था उनके मन की घबराहट मुझे भी साफ नजर आ रही थी वो अपनी उंगलियां रेत के उस धेर पर बस गोल गोल घुमाए जा रहे थे यहां तक तो आ गए थे पर राजमहल तक जाने की उनकी हिम्मत नहीं थी दौरपालों ने बाहर से भगा दिया तो अगर काना ने मुझ को पहचाना ही नहीं तो सुशीला को वापस जाके क्या उतर दूँगा ऐसे नजाने कितने सवाल रेत में घूमती उनकी उंगलियों की तरह ही उनके मन में घूम रहे थे पर वहां उस सननाटे में उनके सवालों का जवाब देने वाला कोई नहीं था वैसे उनके वो सवाल अब मेरे मन में भी उट रहे थे मैं भी सोचने लगा था कि क्या वाकई एक अमीर दोस्त अपने गरीब दोस्त को पैचान पाएगा इस सवाल मेरे मन में इसले भी थे क्योंकि सत्ता मिलने के बाद कुरसी पे आने के बाद रिष्टों का गणेत अकसर बिगड़ते ही देखा है और सुना भी खैर उस पूरी रात सुदामा समुद्र किनारे उस रेत पे ही बैठे रहे लेकिन रात भर में अपने मन को एक कोशिश करने के लिए उन्होंने मना लिया था पहले ही सोच लिया था कि अगर द्वारपाल ने अंदर नहीं जाने दिया तो उसी पल वापस लौट जाएंगे वहां से उठकर सुदामा एक बार फिर राजमहल की ओर चल पड़े वहां पहुँचे तो कृशन से मिलने वालों की एक लंबी लाइन लगी थी सुदामा चुप चाप उस लाइन में सबसे पीछे जाके खड़े हो गए उनका नमबर आते आते दो पहर हो गई और जब वो द्वारपाल के सामने पहुचे तो उनके पूरवान उमान के मताबिक ही वो उनको उपर से नीचे तक देखता रहा फिर कुछ देर चुप रहने के बाद भौवें चड़ाते हो बोला कुछ से मिलना है कान हाँ हमारा तात पर है आपके राजा कृष्ण से सुदामा ने चेहरे पे मुस्कान लाते हो जवाब दिया पर उनका जवाब सुनके ही वो द्वारपाल जोर-जोर से हसने लगा फिर अपनी हसी रोकने की कोशिश करता हुआ बोला महराज तक क्या संदेश महुचा है मैं उनका नहीं बस इतना कह दीजे कि सुदामा आया है खुद को क्रिशन का दोस्त बताते बताते रुक गए थे वो उनका संदेश लेकर द्वारपाल अंदर तो गया पर काफी देर बाद भी बाहर नहीं लोटा बीत्ती गड़ियों के साथ सुदामा का विश्वास जैसे टूट रहा था उनको लगने लगा था कि अब शायद उनका दोस्त उनका कानहा सिर्फ एक राजा सिर्फ द्वार का धीश क्रिशन बन के रह गया था काफी वक्त बीत गया था पर अभी तक नक्रिशन आये थे और नहीं उनकी कोई खबर लेके द्वारपाल सुदामा के लिए एक और पल वहां रुकना मुश्किल हो रहा था उन्होंने उसी वक्त वापस लोटने का फैसला कर लिया उधर जब वो द्वारपाल अंदर पहुँचा उसी वक्त क्रिशन कुछ देर के लिए दरवार से उठकर अपने कक्ष की ओड चले गए थे बार में वापस लोटा है आते ही द्वारपाल की और देखते हुए बोले कोई और है जो हमसे भेट करना चाहता है वो महराज एक अंतिम व्यक्ति बचा है मेले वस्त्र हैं नंगे पैर हैं अपना नाम सुदामा बता रहा है द्वारपाल का जवाब सुनकर राजगदी पर बैठे क्रिशन तुरंट उटके खड़े हो गए क्या खास सुदामा आया है उनकी आखों में जितनी हैरानी थी उससे कहीं ज़्यादा खोशी चमकती दिख रही थी बिना कुछ और पूछे बिना कुछ और कहे वो दर्बार से दोड़ते हुए सीधा राजमहल के द्वार की ओर बढ़ गए पूरी सभा हैरान थी उन सबने क्रिशन को बहुत धीर गंभीर तो कभी नहीं देखा था लेकिन इस तरह अधीर होकर बेचैन होकर किसी के स्वागत में दोड़ना लेकिन क्रिशन सबकी नजरों और विचारों से बेफिक्तर अपने दोस्त समिलने राजमहल के बाहर आ गए क्रिशन बाहर आए तो सुदामा उनको वहाँ नहीं मिले उन्होंने इदर उदर नजरें दोड़ाई तो दूर महल परिसर से बाहर जाता एक शक्स दिखाई दिया सुदामा क्रिशन ने जोर से आवाज लगाई अपने कानहा की आवाज सुनकर सुदामा के पैर वहीं रुक गए पलट कर देखा तो उनका मित्र उनका कनहिया दोड़ता हुआ उन्हीं की ओर आ रहा था सुदामा के पास आके क्रिशन ने उनको गले से लगा लिया और उनके गले लगते ही सुदामा की सारी आशंकाएं, मन में पहले सारे ब्रहम जिसे एक पल में गाइब हो गए वो काफी कुछ कहना चाहते थे लेकिन उस वक्त उनके शब्द न जाने कहां खो गए थे सिर्फ आखों से आशू बहते रहे कृष्ण ने अपने आशू पोचे और हाथ पकड़ कर उनको अपने साथ राजमहल के अंदर सीधा अपने कक्ष में ले गए कृष्ण की पतनी रुकमिनी भी वही मौजूद थी उनको अपने पती और सुदामा की दोस्ती के बारे में पहले से पता था वो फौरण उनके स्वागत की तैयारियों में जुट गई एक दास बड़ी सी थाली और पानी से भरी बाल्टी लेकर सुदामा के पैर दोने पहुँच गया पर कृष्ण ने दास को वापस भेज़ दिया और खुद अपने दोस्त के पैर साफ करने जमीन पे बैठ गए दौरकाधीश कृष्ण की आँखें अपने दोस्त के काटों से चलनी पैर देखकर भराई थी और उस वक्त मेरे मन में बस कवी नरुत्तम दास की यही पंक्तियां गुँज रही थी देखी सुदामा की दीन दसा करुना करिकै करुना ने धिरोए पानी परात को हाथ छुयो नहीं नैनन के जलसों पगद होए तभी रुकमिनी की आवाज ने उस कमरे में पहली खामोशी को तोड़ दिया वो सुदामा के लिए तरह तरह के पकवान लेके आई थी खाना खाने के बाद करिशन अपने दोस्त के साथ काफी देर तक बच्पन और गुरुकुल की बातें करते रहे उन्होंने सुदामा से कई बार उनके घर परिवार का हालचाल पूछा पर सुदामा ने मुस्कुरा के बाट टाल दी वो यहाँ आये तो अपने दोस्त से मदद मांगने थे लेकिन कहीं कृष्ण उनको स्वार्थी न समझें ये सोचकर न अपनी मजबूरियां गिनाई और नहीं कोई मदद मांगी पर कृष्ण ने उनसे जरूर कुछ मांग लिया था उन्होंने सुदामा के थैले में रखी चावलों की पोटली देख ली थी हसते हुए बोले क्यों मित्र भावी ने इसमें मेरे लिए क्या बेजा है सुदामा जिजकते हुए वो पोटली चुपाते रहे पर कृष्ण कहां मानने वाले थे उन्होंने उनसे पोटली छीन ली और उसको खोल कर वो तूटे चावल खाते हुए बोले भावी के सुभार के बदले अगर मैं तीन लोग भी दे दूँ तो कम होगा दो मुठी चावल खाने के बाद जब कृष्ण तीसरी मुठी का चावल खाने लगे तो रुकमिनी ने उनका हाथ पकड़ लिया मुसकुराते हुए बोली कुछ हमारे लिए भी छोड़ दीजे हसते हुए कृष्ण ने पोटली रुकमिनी को पकड़ा दी और रुकमिनी ने ऐसे लंबी सांस ली जैसे वाकई कृष्ण को तीनों लोग किसी को देने से रोक लिया हो अगले रोज सुदामा ने विदा लेनी चाही पर कृष्ण ने रोक लिया धीरे धीरे पंद्रह दिन बीट गए उस दिन जब सुदामा अपने घर के लिए निकले तो उसी तरह खाली हाथ थे जैसे वो यहां आये थे पर उनका मन कृष्ण के प्यार से भरा हुआ था और अपने दोस्त के घर से यादों की बड़ी सी गठरी लेकर वो वापस लोट रहे थे पर जब वो अपने घर के सामने पहुचे तो आखें हैरानी से खुली रह गई वहां उनकी जोपड़ी की जगए एक आली शान इमारत खड़ी थी बच्चे सुन्दर कपड़ों में खेल रहे थे और सुशीला जिसे बस उन्हीं के लोटने का इंतजार कर रही थी दोड के सुदामा के पास आई और हाफते वे बोली दौरिका से कुछ लोग आय थे लेखिए पंज़ा दिनों में ये पूरा भावन तयार कर दिया वस्त राभूशन और बहुत सा धन भी दे गए क्या आपने ये सब दौरिका धीश से मांगा था सुशीला सवाल पूछ कर चुप हो गई और सुदामा मन ही मन मुस्कुराते रहे एक दोस्त ने बिना कहे दूसरे का दुख समझ लिया था और बिना जदाए उसे दूर भी कर दिया था दोस्तों ये कहानी बस इतनी ही